Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. तो ये एक क्वेश्चन देखिए, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है जो कि करंट इलेक्ट्रिसिटी के चैप्टर से है और आपको इसमें काफ़ी सारी चीज़ें सीखने को मिलेंगी। देखिए, सबसे पहले मैं आपको दो चीज़ें बता दूं कि सेल की डिस्चार्जिंग और सेल की charging दो अलग अलग बातें होती हैं। एक होता है सेल का डिस्चार्ज होना और एक होता है सेल का चार्ज होना। जो आपके पास में कोई बैटरी लगी हुई रहती है, मान लीजिए कि ये आपके पास में बैटरी, जनरली हम लोग जो बैटरी को यूज़ करते हैं नीचे लगाते हैं, ओके। तो ये आपके पास बैटरी है, अगर मान लीजिए कि इससे अगर धारा जो है सर्किट में बाहर की तरफ है ना, मतलब प्लस से लेके माइनस, तो अगर प्लस से लेके माइनस बाहर जो है सर्किट में धारा देखिए अगर प्लस से लेके माइनस जा रही है, मतलब ये बाह्य प्रतिरोध है, ये आंतरिक प्रतिरोध है, ओके, यस। तो देखिए बाहर की जो धारा है वो क्या है, प्लस से लेके माइनस है। और यदि अगर इसका बैटरी के अंदर फ्लो देखेंगे तो बैटरी के अंदर जो फ्लो हो रहा है माइनस से प्लस हो रहा है, है ना, बैटरी के अंदर। तो मेन आपको किससे मतलब है, बैटरी के अंदर के फ्लो से। तो अगर आपका बैटरी के अंदर का फ्लो जो होता है वो कितना होता है, अगर प्लस बैटरी के अंदर का फ्लो जो है माइनस से प्लस है, ओके, और बाहर क्या है, प्लस से लेके माइनस, इसका मतलब जो आपका सेल है वो डिस्चार्ज हो रहा है, ओके। डिस्चार्ज को हिंदी में बोलते हैं निरावेशन, मतलब जो सेल है आपका वो निरावेशन की स्थिति में है, सेल जो है आपका निरावेशन की स्थिति में है। और दूसरा, अगर आपके पास मान लीजिए धारा जो है, अगर आपने कोई सोर्स लगा दिया, यहाँ विद्युत परिपथ वगैरह लगा दिया है, तो कुछ ऐसा डायग्राम बन जाएगा। मान लीजिए विद्युत परिपथ में मतलब कि एक बैटरी लगा दी, एक्सटर्नल बैटरी, बाहरी बैटरी लगा दी है, तो कैसे लगाई है, मान लीजिए कि ये आपके पास में जो भी था बल्ब वगैरह जो आप जला रहे थे, आपने एक बड़ी बैटरी यूज़ कर ली है यहाँ से, ये देखिए, ओके। अब देखिए यहाँ पे ये आपकी छोटी बैटरी है, इसका आंतरिक प्रतिरोध दिया गया है, ये देखिए। तो ये जो बैटरी होगी, ये देखो ये प्लस टर्मिनल है और ये भी प्लस टर्मिनल है, ओके। मान लो इसका वोल्टेज कितना है, इसका वोल्टेज है वी वन, इसका पहले वाले का वी वन ले लो, दूसरे का है वी टू, दूसरे का क्या है वी टू, सॉरी यहाँ तो बैटरी लगाई नहीं, काय का वोल्टेज यहाँ पे वी वन है, तो पहले इसका वोल्टेज वी वन ही था जिसको हम विद्युत वाहक बल बोल रहे हैं ई वन, ओके। और यहाँ पर आपने जो बैटरी आपने लगा दी है वो कितनी लगा दी, यहाँ पे वी वन लगा दी है, ओके। यहाँ पे पहले पे क्या लगा हुआ था, ई वन लगा हुआ था, इसको ई वन कर लो क्योंकि विद्युत वाहक बल जो होता है ई से हम रिप्रेजेंट करते हैं। तो ये ई वन है और ये वी वन है। अब देखो ये प्लस और प्लस टर्मिनल जुड़े हुए हैं, ठीक है ना, ये प्लस और प्लस टर्मिनल जुड़े हुए हैं। तो अब जो करंट है, अगर वी वन जो है ई वन से बड़ा होगा, उस समय क्या बोलोगे कि ये आवेशन की स्थिति है। आवेशन की स्थिति मतलब वी वन की वैल्यू जो है बड़ी हुई, तो आपके पास जो नेट वोल्टेज आएगा, जो आपके पास में नेट आपके पास में नेट आपके पास में वोल्टेज जो आएगा वो कितना हो जाएगा, वो आपके पास में आ जाएगा V one minus E one.
ओके, जो नेट वोल्टेज आएगा ना आपके पास में वो कितना हो जाएगा, V one minus E one. चलिए तो ये हो चुका। अब इसके बाद हम करते हैं वो क्वेश्चन जिसको हम यहाँ करवाना चाह रहे थे, क्योंकि मैंने आपको समझा दिया कि निरावेशन की स्थिति क्या है, आवेशन की स्थिति क्या है। हम्म, तो इस आवेश, देखिए आवेशन की स्थिति में जो धारा जाती है, पहले कहाँ जा रही थी, सेल के अंदर माइनस से प्लस। अब देखो क्योंकि we one बड़ा है मतलब ये इसको चार्ज करेगा और जब धारा जाएगी उस सेल के अंदर कहाँ से कहाँ जाएगी, प्लस से लेके माइनस। पहले सेल के बाहर चल रही थी प्लस से लेके माइनस, अब सेल के अंदर जाएगी प्लस से लेके माइनस। तो ये दोनों अलग अलग बातें होती हैं, अब इनको समझिए कि ये किस तरीके से ये सेल काम करेगा। अब हम क्वेश्चन को करवाते हैं आपको। ये जो क्वेश्चन है ऊपर अभी है लिखा है, इसको मैं पूरे क्वेश्चन को करवा रहा हूँ, आपको एक्सप्लेन करता हूँ कि इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे। ठीक है, आइए देखते हैं। तो क्वेश्चन पढ़िए तब तक आप लोग। क्वेश्चन क्या लिखा हुआ है देखिए, क्वेश्चन कह रहा है कि आठ विद्युत वाहक बल की एक संचायक बैटरी जो है, आठ विद्युत वाहक बल की एक संचायक बैटरी जो है वो जिसका आंतरिक प्रतिरोध 0.5 ओम है, को श्रेणी क्रम में 15.5 के एक प्रतिरोधक का उपयोग करके, चलो भाई तो पहले तो इतना जो लो कि ये 8 वोल्ट है, तो आप एक काम करो 8 वोल्ट की एक बैटरी ले लो, ये आप जो है 8 वोल्ट की यहाँ बैटरी ले ली आपने। ओके, कितने वोल्ट की बैटरी है, 8 वोल्ट की है। इसका आंतरिक प्रतिरोध बना लो, आंतरिक प्रतिरोध कितना है, 0.5 ओम आपको आंतरिक प्रतिरोध दे दिया गया है, और इसको ऐसा करके जो है एक इसके बाहरी प्रतिरोध के साथ जोड़ा गया है, 15.5 के साथ जोड़ दिया गया है। ओके, अगर कुछ ना होता, ये सर्किट मान लो क्लोज होता, ये सर्किट जो होता है ये क्लोज होता, तो ध्यान से देखो धारा कहाँ से कहाँ बहती, ये प्लस है ये माइनस है, तो सर्किट के बाहर धारा इस तरीके से बहती। ओके, अब कह रहा है मगर इसको 120 वोल्ट के डीसी स्रोत के द्वारा चार्ज किया जाता है, मतलब भाई इसको चार्ज कर रहे हो मतलब धारा इसके अंदर से जाएगी, ये नहीं निकाल पाएगा, ये धारा इसके अंदर से जाएगी, तो ये डायग्राम नहीं बनेगा। ओ बैक करना पड़ेगा भाई, यस, ये देखिए, तो इस लाइन को हटा दिया अपन ने, तो ये देखिए धारा इसके अंदर से जानी है, मतलब ये धारा अंदर से जाएगी इसको चार्ज करने के लिए, और यहाँ पर एक बैटरी कितनी है, 120 वोल्ट, तो ये 120 वोल्ट की बैटरी हमने लगा ली बड़ी सी, ये लो भाई साहब 120 वोल्ट। ओके, अब देखो भाई साहब ये 120 वोल्ट है। अब क्योंकि ये 120 वोल्ट जो है इसको रिचार्ज कर रहा है, इसलिए जो धारा है वो सर्किट के अंदर से जा रही है, क्योंकि ये इसको रिचार्ज कर रहा है तो धारा इसके अंदर से जाएगी इस तरीके से, ये देखो इस तरीके से जाएगी धारा। अब आपको लिखा लो टोटल वोल्टेज, नेट वोल्टेज यानी कि शुद्ध वोल्टेज कितना रहेगा।
तो देखो ये भी प्लस टर्मिनल है, ये भी प्लस टर्मिनल है। जब भी प्लस प्लस से सामने आता है तो क्या होता है, वोल्टेज घट जाता है। तो नेट वोल्टेज यहाँ पे कितना आएगा, 120 ट्वेंटी माइनस एट, ओके, मतलब कितना हो गया, 116 वोल्ट जो है अप्लाई होगा। टोटल जो वोल्टेज बनेगा वो कितना होगा, 116 वोल्ट CHARGING का, ठीक ना। 116 वोल्ट जो है, अब 116 वोल्ट यहाँ पर गलती कर दी क्या, 116 थोड़ा ना आएगा भाई, 112 आता है ना, हाँ सॉरी 112 वोल्ट लगेगा यहाँ पे। अब 112 वोल्ट लगने पे जो करंट होगी वो निकाल लो। सो ये तो बहुत ही सिंपल काम हुआ। I equal to होता है total voltage upon total resistance, तो यहाँ पे दो हैं, तो एक तो आपके पास में है 112 और आपके पास में दूसरा वोल्टेज देखिए ये है 0.5 जो कि आंतरिक प्रतिरोध है, और बाह्य प्रतिरोध कितना है 15.5, बारह, एक सौ बारह बटे ये कितना हो गया 16, कैंसिल कर दो कितना आ गया 7 एम्पियर। मतलब इस सर्किट से CHARGING की अवस्था में जाने वाली जो करंट है, जिसको आप आवेशन धारा भी बोल सकती हो, आवेशन धारा जो कितनी है 7 एम्पियर की करंट जो है इस बैटरी के अंदर से जाएगी। अब क्या रहा है, चार्ज होते समय बैटरी की टर्मिनल वोल्टता ज्ञात करो। तो किस बैटरी, बैटरी की टर्मिनल वोल्टता, कौन सी बैटरी की, ये बैटरी, ओके, बैटरी की टर्मिनल वोल्टता जो है चार्ज होते समय ज्ञात करो। तो आपको पता होगा कि आवेशन की स्थिति में, आवेशन के समय के समय जो टर्मिनल वोल्टेज आता है वो कितना होता है, E plus I small R. निरावेशन में होता है ई माइनस I R और आवेशन में कितना होता है ई प्लस I R. तो यहाँ पे हमको V निकालना है। E देखो कितना दे रहा है, 8 दे रहा है। E हमारे पास में कितना है, 8 है, प्लस करंट कितनी जा रही है 7 की, और मल्टीप्लाई बाई 0.5, ठीक है ना। तो आवेशन के समय जो वोल्टेज अप्लाई होगा इसके ऊपर, इस पूरे सिस्टम के ऊपर, ये जो देखो ये सिस्टम दिख रहा है, ठीक है, इसको रेड पेन से दिखा देता हूँ तो आपको और अच्छा दिखेगा। ये जो सिस्टम है, ओके, ये सिस्टम आपका क्या बन चुका है, ये आपका सेल बन चुका है। तो इस सेल पर जो आपका आरोपित होगा आवेशन के समय जो वोल्टेज लगेगा कितना हो जाएगा भैया, V equal to eight plus seven into zero point five कितना होता है 3.5। तो आंसर V equal to कितना होगा, 11.5 वोल्ट का वोल्टेज जो है इस पर अप्लाई होगा दोस्तों। चलिए बहुत बढ़िया, तो नोट कर लीजिए इसको। धन्यवाद।